आप सभी का स्वागत है। अभी सितंबर के महीने में और हम ये कहें कि अगस्त के लास्ट में गन्ने की प्लांटिंग आप करते हैं तो ज़्यादा उत्पादन, अधिक उत्पादन ले सकते हैं, साथ में सफसली खेती भी ले सकते हैं। यह जो गन्ना अभी आपने देखा हमारे प्रगतिशील किसान सत्य प्रकाश तिवारी जी का है, जिन्होंने सी ओ पंद्रह जीरो तेईस जो गन्ने की शीघ्र किस्म पिछले वर्ष निकाली गई है किसानों के लिए अच्छी किस्म है, इसका प्रदर्शन अपने प्लाट पर किया है। इसके अनुभव जो हैं किसान भाई जिनको अपना करके और गन्ने का अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर ये कुछ फोटोग्राफ इसमें हमारे किसान निरहू जी हैं जो तेंदुआ मोहिनी के रहने वाले हैं, इनके भी हैं। आप अगर इस वैरायटी की नीचे से बात करें तो इसमें रूटिंग ज़्यादा नहीं होती है। साथ ही में अगर आप बात करें कि इसके जो इंटरनोड हैं उनकी लंबाई काफ़ी बेहतर है। इसके अलावा अगर हम मोटाई की बात करें, मीडियम थिक वैरायटी है, ऑटो डी ट्रेसिंग है इस वैरायटी में। और लगाते समय किसान भाइयों आप ध्यान क्या रखें, ये यहाँ पर बहुत ज़रूरी जो आपके काम की चीज़ है। किसान भाइयों जब इस वैरायटी की प्लांटिंग आपको करनी हो, खेत की तैयारी पहले कर लें, गहरी जुताई कर लें, जो आपको ट्राइकोडर्मा डालना है वह आखिरी जुताई पर डाल लें, विविर वेसियाना का प्रयोग कर लें और उसके बाद ट्रेंच बनाएं, साढ़े चार फीट की दूरी पर ट्रेंच बना लें, तब इसका बीज काटें। यह कभी ना करें कि बीज आप काट करके और कई दिन रख करके तब बुआई करें, क्योंकि यह एक हाई शुगर्ड यानी बहुत ज़्यादा चीनी की मात्रा वाली वैरायटी है। अगर आप काट कर रख देंगे तो उसमें चींटी लगेगी, फंगस लगेंगे, सेट रॉटिंग होगी और गन्ने का टुकड़ा सड़ने की संभावना रहती है। किसान भाइयों एक और जो सावधानी बहुत समय आपको रखनी है कि बीज को काट करके बार-बार लोड अनलोड ना करें, क्योंकि आंखें इस वैरायटी की निकली हुई होती हैं और जब आंखें किसी वैरायटी की निकली हुई होती हैं उसको आप पटकते हैं तो आंखें टूट जाती हैं, जिससे जमाव प्रभावित हो जाता है। सीड का ट्रीटमेंट बाविस्टीन से ज़रूर कर लें, चाहें तो बाविस्टीन से अगर नहीं करना चाहते हैं, ऑर्गेनिक खेती करते हैं तो चूना डाल करके थोड़ा सा और सीड का ट्रीटमेंट किसान भाइयों आप कर सकते हैं। इस वैरायटी में जो एक और ख़ास बात है कि ज़्यादा नाइट्रोजन का प्रयोग आपको नहीं करना है। अगर ज़्यादा करेंगे तो लाजिंग होगी। सॉफ्ट वैरायटी है जिससे कीड़े मकोड़ों का प्रकोप बढ़ेगा। तीसरी जो बात है कि इस वैरायटी में गन्ने की बंधाई बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने यहाँ पर ये प्लाट दिखाया है। आप देख सकते हैं कि कितनी बेहतर तरीके से सत्यप्रकाश तिवारी जी ने इस प्लाट की बंधाई की है। पहले कुछ गन्नों को मिला करके बांधा है ज़्यादा गन्ने लेकर के अगर आप बांधते हैं तो गन्ने को गिरने की संभावना रहती है। फिर दो, एक लाइन के दो जो क्लम्प हैं उनको मिलाया गया, फिर दोनों लाइनों को आपस में मिला करके कैंची नुमा बंधाई की गई है। और कैंची नुमा जब बंधाई आप करते हैं तो कुछ दिन तक आपका गन्ना ऐसा लगता है कि टेढ़ा है, नहीं बाद में चूँकि इसमें फोटो ट्रॉपिज्म होता है और गन्ना ऊपर की तरफ बढ़ता है तो गन्ना फिर सीधा हो जाता है और सीधा बढ़ना स्टार्ट कर देता है। इस प्रजाति की अगर हम बात करें कि टिलरिंग कैसी है, अच्छी टिलरिंग है। अगर आप देख रेख करेंगे, एक तरीके से देखा जाए तो यह रिच मैन वैरायटी है जो किसान भाई अपनी मॉनिटरिंग पूरी कर सकते हैं। इनपुट यानी खाद है, पानी है और निराई गुड़ाई है, उसको बेहतर तरीके से देख सकते हैं। उनके लिए काफ़ी अच्छी वैरायटी हो सकती है। और ऐसी दशा में भी हो सकती है कि अगर हम इस वैरायटी की बात करें कि इसमें चीनी की मात्रा ज़्यादा है, जिसको चीनी मिलों की भी एक तरीके से मोस्ट प्रेफरेबल वैरायटी है, ऐसी दशा में किसान भाई इस वैरायटी को लगा सकते हैं और इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। चूँकि शीघ्र किस्म है तो आपको जो गन्ने की पर्चियाँ हैं वह भी जल्दी मिल पाती हैं। साथ ही में इस वैरायटी की जो रैटून है, पेड़ी गन्ना है, वह बेहतर है क्योंकि इसमें टिलरिंग फास्ट होती है। अगर हम बात करें कि इस वैरायटी को पौधे उगा करके यानी सेटलिंग तैयार करके और फिर लगाएँ तो कैसे रिजल्ट हैं, अच्छे रिजल्ट हैं। सेटलिंग आप लगाएँ और ख़ास तौर से इस समय अगर आप तैयार कर लें तो बहुत अच्छी जो नर्सरी है वो तैयार होगी, जिससे आपका बीज भी बचेगा। अगर आपको सिंगल बड से लगाना है तो बड से बड की दूरी डेढ़ फीट रख सकते हैं और लाइन से लाइन की दूरी साढ़े चार फीट रख सकते हैं। साथ ही में गन्ने के टुकड़े को दो से तीन सेंटीमीटर मिट्टी से ढकें, लेकिन इसकी एक शर्त है कि आप नमी ज़रूर बनाए रखें। कभी यह न समझें कि हमने बता दिया दो सेंटीमीटर मिट्टी, तीन सेंटीमीटर मिट्टी गन्ने के टुकड़े के ऊपर डालनी है तो नमी अगर आपकी कम पड़ेगी तो जमाव आपका प्रभावित होगा। इसका विशेष तौर से आपको ध्यान रखना है। किसान भाइयों, एक एकड़ में चार बैग सिंगल सुपर फास्फेट, एक बैग म्यूरेट पोटास, एक बैग यूरिया बुआई के समय आप प्रयोग करें। साथ ही में जो सॉइल का ट्रीटमेंट है उसको ज़रूर करें, बेबी बेसियाना और ट्राइकोडर्मा डाल करके। और केमिकल्स का अगर प्रयोग करना चाहते हैं सॉइल ट्रीटमेंट में तो वह भी आप कर सकते हैं। मैं ये चाहता हूँ जो ये गन्ने की नई वैरायटी है इनका प्रयोग करके अच्छे से अच्छा उत्पादन।